पूरे देश में आज अनलॉक फोर की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इसके तहत सरकार ने कई निर्णय लिए हैं। रेलवे ने भी अब बंद पड़ी ट्रेनों को चलाने के आदेश दिए हैं। इंदौर रेलवे ने भी रेल मंत्रालय से इंदौर, मुंबई, इंदौर, दिल्ली और हावड़ा के लिए गाड़ी मांगी थी, जिस पर दो ट्रेनों को चलाए जाने के लिए इंदौर को आदेश मिल गए हैं। हालाँकि तारीख अभी तय नहीं हुई है। khabarbaan NEWS ने रेलवे पीआरओ जितेन्द्र कुमार जयंत से बात की और जाना कि कोरोना काल में रेल विभाग की क्या कुछ तैयारियाँ हैं।
अनलॉक फोर के चलते आज हम आए हैं रेलवे स्टेशन पे। रेल मंत्रालय द्वारा रेल रेल चालू करने की बात कही है। इसी कड़ी में आज हमारे साथ है रेलवे पीआरओ श्री जयंत कुमार जी। आइए हम जयंत कुमार जी से बात करते हैं। सर बताएँ कब से रेल चालू हो रही है और कौन सी तारीख से और क्या?
देखिएगा, जैसे कि कोरोना का प्रकोप अभी भी कम नहीं हुआ है तो रेल प्रशासन पूरे एहतियात के साथ में रेल का संचालन कर रहा है। और रेल का संचालन करते हुए जो हमारे यहाँ से हम लोगों ने डिमांड की थी, इंदौर से मुंबई के लिए, इंदौर से दिल्ली के लिए, इंदौर से हावड़ा के लिए, तो उसमें हम लोगों को दो गाड़ियों का सैंक्शन मिला है। अभी दो गाड़ियों के चलाने के आदेश प्राप्त हुए हैं, लेकिन अभी डेट डिसाइड नहीं हुई है। जैसी डेट डेट डिसाइड होगी, हम लोगों का रेल संचालन के लिए हम लोग पूरी तरह से तैयार हैं। साथ में जो और ट्रेनें हैं, जैसे कि इंदौर से गांधीनगर है, इंदौर से गांधीधाम है, इंदौर से भोपाल है और इंदौर से पटना और पुणे, ये गाड़ियों की और हम लोगों ने डिमांड कर रखी है। तो जो भी डिसीजन ले रहा है रेल मंत्रालय ले रहा है और रेल मंत्रालय पूरे सिस्टम को ध्यान में रखते हुए वो डिसीजन डिसीजन ले रहा है। और साथ में जो ट्रेनें चल रही हैं, विशेष ट्रेन के रूप में चल रही हैं, जिसमें कि सभी यात्रियों का कंफर्म रिजर्वेशन के यात्रियों को ही यात्रा करने को मिलेगा। अगर वेटिंग में है आप तो आपको यात्रा नहीं करने को मिलेगा। तो
सर इसमें आम पब्लिक के लिए फिर किस प्रकार से आम पब्लिक जाएगी? सर रेलवे स्टेशन लोकल ट्रेन नहीं चल रही है सर, फिर कैसा क्या होगा?
देखिए, लोकल ट्रेन चलाने का इसलिए प्लानिंग नहीं है कि हमारा ट्रेन एक ऐसा सिस्टम है कि जैसे ही हम लोगों ने लोगों को अलाउ किया, लोग भीड़ लगाएँगे और एक संक्रामित हज़ार लोगों को संक्रामित कर सकता है। तो उसको ध्यान में रखते हुए हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी के डायरेक्शन में जो हमारे रेल मंत्री जी हैं, उन्होंने यही सोचा है कि अगर हम लोग यात्रा कराते हैं तो सुरक्षित यात्रा कराएँ। तो अगर हम लोग लोकल ट्रेन को चलाएँगे तो उससे काफ़ी लोग संक्रामित हो सकते हैं। तो जो भी जो आम आदमी है, उसमें जनरल क्लास का एक डिब्बा है, उसमें हम लोग जितनी भी बर्थ सीट हैं तो वो उनका आरक्षण देंगे। इसके अलावा किसी को भी अनारक्षित को अंदर नहीं प्रवेश देंगे। और जब वो अंदर जाएँगे तो उसका भी एक सिस्टम लगा रखा है कि एक आत्मा मशीन लगा रखी है, जिसमें कि जो भी यात्री है उसका टेम्परेचर हम लोगों को पता लगेगा, उसकी स्थिति पता लगेगी और साथ में उसका टिकट दिखाना पड़ेगा उसको, उसमें पता लगेगा ये कंफर्म रिजर्वेशन है या वेटिंग में है। अगर कंफर्म रिजर्वेशन है उसी को स्टेशन प्लेटफॉर्म पे एंट्री होगी और स्टेशन प्लेटफॉर्म पे केवल एक ही एंट्री होगी और एक एग्जिट होगा, जिससे कि कोई भी आदमी अंदर नहीं जा पाएगा विदाउट रिजर्वेशन।
सर माना जाता है कि पैसेंजर के साथ छोड़ने के लिए चार चार पाँच पाँच जन आते हैं, उनको किस प्रकार से आप एंट्री देंगे या नहीं देंगे?
देखिए, रेलवे प्रमाइसिस में तो छोड़ने के लिए कोई भी आ सकता है, लेकिन प्लेटफॉर्म पे किसी के लिए भी एंट्री नहीं होगी। उनके लिए ये सुविधा ज़रूर रहेगी कि अगर उस सामान है तो हमारे कुली जो जो सहायक हैं वो लोग वहाँ रहेंगे तो उनसे सहायता हो पाएगी, लेकिन जो भी छोड़ने आएंगे उनको हम प्लेटफॉर्म पे एंट्री नहीं देंगे, ये क्लियर है। और दूसरी बात, रेलवे कर्मचारी के अलावा स्टेशन प्लेटफॉर्म पर किसी को भी एंट्री नहीं रहेगी। तो कोशिश है कि हम लोग सुरक्षित, कोरोना से सुरक्षित लोगों को उनके गंतव्य तक पहुंचाएं।
सर, इसका शुल्क क्या रखा गया है टिकट का? जैसे पहले तो नॉर्मल था, अब कितना शुल्क रखा जाएगा?
देखिएगा, जो रिजर्वेशन का जो है वो नॉर्मल वही रहेगा, लेकिन क्योंकि ये ट्रेन विशेष का इसलिए दर्जा दिया गया है कि इस ट्रेन के अंदर आम आदमी यात्रा नहीं कर पाएगा, जिसका टिकट कंफर्म है वही यात्रा कर पाएगा। इसको विशेष रूप से ये नाम दिया गया है, क्योंकि विशेष का मतलब है कि उसमें जो व्यवस्था है वो विशेष रूप से बनाई गई है, जिससे कोई भी यात्री संक्रमित होने से बचे और अपना घर तक पहुंच पाए।
सर, आज लॉकडाउन को चलते साढ़े तीन महीने हो चुके हैं, तो रेलवे को इसमें कितना नुकसान हुआ है, कुछ बताएं।
देखिएगा, ये तो कंफर्म है कि रेलवे को अब हमने ट्रेन नहीं चलाई है तो यात्रियों को बहुत दिक्कत हुई है। हम लोगों ने माल के द्वारा और पार्सल स्पेशल के द्वारा भी परिवहन किया है, तो हमने कोशिश की है कि अपना जो आमदनी है वो भी बरकरार रहे और रेल का जो कंसेप्ट है कि लोगों को उनके घर तक पहुंचाने का वो भी पूरा होता रहे। तो हम लोगों ने उसके तहत हम लोगों ने तीन श्रमिक एक्सप्रेस इंदौर से ज़रूर चलाई थी, जिससे कि उसमें करीब एक ट्रेन के अंदर सोलह सौ लोग अपने घर तक पहुंचे थे। और उस टाइम जो डिमांड थी उसके मुताबिक स्टेट गवर्नमेंट ने हमें बताया था कि इतने लोग जाना चाहते हैं, तो हम लोगों ने गाड़ी चलाई थी।
ये थे हमारे साथ जयंत कुमार जी। देखा आपने किस प्रकार से ट्रेन चालू करने का आह्वान किया जा रहा है और बहुत ही जल्दी इंदौर में ट्रेन चालू हो जाएगी। khabarbaan के लिए नीरज बोरासी।